हम्म, तो देखिए यहाँ पर है ना एक कभी बहुत अच्छा वर्ड आ रहा है नेबुला करके, देखते हैं वो क्या है। The moving cloud of this gases is known as nebula, ठीक है। यानी ये जो हाइड्रोजन और हीलियम है ना, जब ये इंटरेक्ट करते हैं, रिएक्ट करते हैं, फ्यूजन होता है, ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन अभी आप आगे पढ़ोगे तो होता क्या है ना, इनके अंदर से जो गैस निकलता है ना, उस, अ, क्लाउड जो बनता है ना उसके, उस मूविंग क्लाउड को हम लोग वर्ड देते हैं नेब्यूला। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज मालूम है, सन के ऊपर अभी अगर मैं 100 डिग्री सेल्सियस का पानी आपके शरीर पर डालूँ ना, तो समझ लो एक तरीके से हालत खराब हो जानी है, ठीक है। तो सोचो वहाँ पर ना 6000 डिग्री सेल्सियस, 6000 डिग्री सेल्सियस मतलब वहाँ पर जाना तो इम्पॉसिबल है। सोचो कितना गर्म हमारा सन है। अभी सोचो गर्मी के सीजन में 40 डिग्री सेल्सियस अगर सूरत का टेम्परेचर हो जाए ना तो हालत हमारी खा-, खराब हो जाती है। तो सोचो यहाँ पर तो 6000 डिग्री सेल्सियस होता है तो हमें कितना तकलीफ होगी, राइट। अब आ गया बारी next, nuclear fusion. Nuclear fusion is responsible for the sun's energy. अभी देखिए मैं अगर वर्ड बोल रहा हूँ न्यूक्लियर तो आपको शायद समझ में आया नहीं आए, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ इस दुनिया में ना हर एक चीज़ एटम से बना हुआ है और उस एटम के अंदर ना इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स होते हैं, जिसमें प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स है ना न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, ठीक है। तो हर एक एटम यानी हाइड्रोजन और हीलियम का भी एक एटम होगा और वो जब एटम है ना उसके छोटे-छोटे जो न्यूक्लियस है ना, वो जब न्यूक्लियस एक दूसरे से कंबाइन करते हैं ना तो उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। और वो जब कंबाइन करते हैं ना बच्चों, तो कंबाइन करने के बाद है ना बहुत ही ज़्यादा एनर्जी कौन से फॉर्म में, लाइट एनर्जी यानी हीट एनर्जी और लाइट एनर्जी के फॉर्म में रिलीज होता है और वही लाइट एनर्जी और हीट एनर्जी हमें मिलता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर डेफिनेशन दिया हुआ है, nuclear fusion is a process in which two light nuclei, मतलब दो छोटे-छोटे हल्के से nuclei combine to form a heavy nuclei, ठीक है। अब देखिए थर्ड पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, the distance of the sun from the earth is about 150 million kilometre, यानी 150 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर सन हमारे अर्थ से है, ठीक है। और the light from the sun यानी सूरज से जब रोशनी सुबह सुबह जब हमारे अर्थ पर ट्रैवल करके पहुँचती है ना, which travels at a speed of about 3 lakh kilometre per second, किस रफ्तार से स्पीड है उसकी, किस रफ्तार से उसके रेस चलते हैं, तो 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में 3 लाख किलोमीटर वो लोग चलते हैं। और जब इस रफ्तार से वो चलते हैं और इतना डिस्टेंस ट्रैवल करना होता है ना, तो उनको मालूम है टाइम कितना लगता है हमारे अर्थ पर आने के लिए, मात्र 8 मिनट, 8 मिनट्स, ठीक है। तो ये आप है ना सवाल किसी को भी पूछ सकते हो, अपने दोस्तों को, अपने, अ, पेरेंट्स को, किसी को भी, कि बताओ कि अर्थ और सन के बीच में कितने की दूरी है, अर्थ के ऊपर कितना टेम्परेचर है, अर्थ के अंदर कौन, ए, सॉरी, अ, सन के ऊपर कितना टेम्परेचर है, सन किन दो गैसों से बना हुआ है और उनके गैसों के मूविंग क्लाउड को क्या बोलते हैं, सन और अर्थ में कितने किलोमीटर की दूरी है, और सन रेस की यानी जो रोशनी होती है ना सूरज की, उसकी क्या रफ्तार है और उसको कितना समय लगता है हमारे अर्थ पे आने में, ठीक है बच्चों।
अब बात है next, that is the planets, right. All the 8 planets of our solar system, that is Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. ठीक है, अभी इसके अंदर मालूम एक और था, वो था प्लूटो, लेकिन प्लूटो को मालूम है अभी प्लैनेट तरीके से नहीं गिनते हैं, बोलते हैं बहुत ही छोटा है और ये प्लैनेट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स में नहीं आता है, इसकी वजह से इसको हम नहीं गिनते हैं। अब जब प्लूटो था ना और हम छोटे बच्चे थे ना, तो ये सीक्वेंस कैसे, ये सीक्वेंस को याद करने के लिए ना हमें एक टेक्निक हमारे टीचर ने सिखाया था, तो मैं सोचता हूँ कि आपके साथ भी डिस्कस कर लूँ तो थोड़ा मुझे अच्छा लगेगा। उसमें कैसा सिखाया था मालूम है? My very educated mother just shown us 9 planets. हमें क्या सिखाया गया था? My very educated mother just shown us 9 planets. और इसी के हिसाब से हम लोग क्या करते थे, जब भी सीक्वेंस में प्लैनेट्स का नाम लिखना होता था ना, तो हम लोग आसानी से लिख लेते थे, समझ में आया? तो आप भी ट्राई करना। अब all the 8 planets of our solar system, that is Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune revolve around the sun in fixed path. ये लोग एक फिक्स्ड पाथ में ना सन के आजू बाजू में घूमते हैं ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्बिट्स। क्या बोलते हैं? Orbits. They also rotate on their own axis. वो अपने ओन एक्सिस पे ना रोटेट भी करते हैं। मैंने आपको सिखाया, बताया था कि अर्थ को है ना अपने एक एक्सिस पर रोटेट करने के लिए ना, जैसे एक लट्टू हम लोग नचाते थे वो कैसे एक ही जगह पर घूमता है, तो अर्थ को है ना अगर हम एक बार घुमाएँगे ना तो मालूम है कितना होगा, 24 घंटे लगते हैं। और सूरज के चारों तरफ घुमाएँगे ना तो आपको पता है 365 दिन लगते हैं। ठीक है, all the planets are spherical in shape. Spherical मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो फुटबॉल की तरह है, संतरे की तरह है, ठीक है। And vary in size and composition, और सबके सब साइज में अलग-अलग है, कोई बड़ा है, कोई छोटा है, कोई मीडियम है, ठीक है। Planets do not have their own light, planets के खुद के लाइट नहीं होते हैं। They reflect the light that they receive from the sun. जब सूरज की रोशनी उन पर गिरती है ना तो वहाँ से उस लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं, और रिफ्लेक्ट करने के बाद जब हमारी आँखों में वो लाइट आता है तो हमको पता चलता है कि वहाँ से लाइट आ रहा है। सेम चीज है ना बच्चों, मून के साथ भी होता है, ठीक है। It is important to know that Pluto has been removed from the list of our planet and recategorized as a dwarf, dwarf planet. Dwarf मतलब क्या होता है ना, छोटा, बौना, बौना बोलते हैं ना, जो लोग को की हाइट नहीं बढ़ती है, तो वो ड्वार्फ प्लैनेट हो गया। अब ड्वार्फ प्लैनेट उसको गिनती कर दिया गया, बोला गया भाई ये इतना बड़ा है नहीं कि हम इसको प्लैनेट बोल सके, ठीक है, तो उसको छोड़ दिया गया है। अब देखिए, Mercury, Venus, Earth and Mars are the inner planets. Okay, inner planets क्या होते हैं वो भी हम लोग आगे देखो समझते हैं। These 4 planets are close to the sun and are made up of rocks, thus they are also called as terrestrial planets, that is the earth like planet. बहुत बड़ी बात है। देखो इसमें ना दो प्रकार के प्लैनेट्स हैं, एक इनर प्लैनेट है और एक आउटर प्लैनेट है। तो कहने का मतलब यह है ना कि हाँ तो एक्चुअली देखो, अभी हमने सीक्वेंस देखा ना, मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ये पहले के चार और बाकी के जो दूसरे चार है ना, उन चारों को और उन चारों को नाम दिया गया है। पहले जो सन के चार जो नज़दीक के प्लैनेट्स है ना, उनको नाम दिया गया है इनर प्लैनेट, और सन से जो दूर है ना चार, कौन कौन से, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune are the outer planet. इनको हम लोग ने क्या नाम दिया गया है, आउटर प्लैनेट, ठीक है। और इनर प्लैनेट्स को नाम दिया गया है टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स भी, क्योंकि इन सबका ना जो बनावट है ना वो पत्थरों से ही है। और यहाँ तक कि जो ये वाले जो प्लैनेट्स है Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, they are called gas giants as they are made up of gases. ये चार प्लैनेट गैस से बने हुए हैं। तो बच्चों देखो, ये चैप्टर ना बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें ना आपको बहुत सारे प्रश्न, अ, याद करने को आएगा कि भाई वो कौन सा प्लैनेट है जो ड्वार्फ प्लैनेट है, तो प्लूटो, ठीक है। अभी वो चार इनर प्लैनेट्स के नाम बताओ, वो चार आउटर प्लैनेट्स के नाम बताओ, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं। अब बारी हमारे अर्थ की, देखते हैं क्या बताना चाह रहा है। The earth is the fifth largest planet and the third nearest to the sun. अगर साइज की बात करें ना तो पाँचवें नंबर पर अर्थ आता है, और सन से दूरी की बात करें ना तो तीसरे नंबर पर आता है, क्योंकि सबसे नजदीकी प्लैनेट कौन सा सन के, तो मर्क्यूरी है, फिर वीनस, फिर आता है अर्थ, ठीक है। It is spherical in shape, slightly flattened at the pole and bulging at the equator. मतलब स्पेरिकल, स्पेरिकल मतलब एक फुटबॉल की तरह है, और पोल्स पर यानी नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो ऊपर और एकदम निचले वाला हिस्सा है ना, वहाँ पर थोड़ा सा फ्लैट है, और है ना बल्जिंग मतलब बाहर की तरफ थोड़ा निकला हुआ, देखो ये देखो थोड़ा बाहर की तरफ ऐसा निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। This shape is describe as geoid, geoid बोलते हैं। Our earth is a unique planet. मैंने ये स्टार्टिंग में भी बता दिया था कि हमारा अर्थ है ना वो एक खास प्लैनेट क्यों है, एक यूनिक प्लैनेट क्यों है, क्योंकि वहाँ पर लाइफ पॉसिबल है। देखो अभी समझ में आएगा, because it is the only planet in the solar system where life is known to exist. Can you say why, क्यों सिर्फ अर्थ के ऊपर ही लाइफ पॉसिबल है? This is because the earth has all the favourable conditions required for the existence of life. Simple सी बात है, अर्थ के ऊपर लाइफ पॉसिबल इसलिए है क्योंकि अर्थ के पास सारे फेवरेबल कंडीशंस हैं। कौन से? ताकि वो लाइफ वहाँ पर एग्जिस्ट हो सके। देखिए, they are optimum distance from the sun, मतलब एक नॉर्मल दूरी पर है सन के। And average surface temperature is 14 degree Celsius, और है ना 14 डिग्री सेल्सियस का एवरेज टेम्परेचर है। सूटेबल सीजन्स, वहाँ पर सारे अलग-अलग प्रकार के अच्छे-अच्छे सीजन्स भी आते हैं। और adequate availability of liquid water, और पानी की भी पूरी तरीके से व्यवस्था यहाँ पर होती है। अब बात आती है सैटेलाइट्स की। सैटेलाइट मैं आपको बता दूं ना शॉर्ट में, सैटेलाइट एक्चुअली उनको कहा जाता है ना जो अर्थ के चारों तरफ घूमते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मून, मून यानी चंदा मामा। चंदा मामा जो है ना वो अर्थ के चारों तरफ घूमता है, लेकिन वो नेचुरल है, वो हमने नहीं बनाया, तो वो भी एक सैटेलाइट है, लेकिन उसको नेचुरल सैटेलाइट कहा गया है। लेकिन अभी बहुत सारे सैटेलाइट इंडिया ने भेजे हैं, रशिया ने भेजा है, अमेरिका ने भेजा है, चाइना भेजा, चाइना ने भेजा है, जापान ने भेजा है, ठीक है। आज हमारे मोबाइल चलते हैं, हम घर बैठे मैप्स देख पा रहे हैं, तो ये सब सैटेलाइट की देन है। तो ये जितनी भी सैटेलाइट्स है ना, हाँ, ये भी अर्थ के चारों तरफ, अ, घूमती रहती हैं। आपने वो पिक्चर देखा होगा पोखरन, ठीक है, जिसमें, अ, जॉन अब्राहम है। वहाँ पर सैटेलाइट में कैसे अमेरिका वाले ना, अ, पूरा ध्यान देते कि कौन से देश में क्या चल रहा है। तो उन्होंने क्या किया मालूम है, सैटेलाइट ऊपर स्पेस में छोड़ा है जो हमारे अर्थ के चारों तरफ घूमता है, और वो सैटेलाइट के अंदर इतना स्ट्रांग कैमरा लगाया ना, इतना स्ट्रांग कैमरा लगाया ना कि वो कैमरा है ना हमारे अर्थ के सरफेस पर, यानी किसी भी देश के सरफेस पर क्या हैपनिंग हो रही है, क्या हरकतें हो रही है ना, वो हरकतों को बता देते हैं। अगर उनको लगता है कि जो भी खाली जगह है वहाँ पर सब कुछ ठीक है तो कुछ नहीं, लेकिन अगर उनको लगता है कुछ बड़ी हरकतें हो रही है, कुछ ज़मीन बढ़ा रहे हैं या कुछ अलग चीज़ कर रहे हैं, तो वो पिक्चर आप देखना, उसमें बहुत अच्छी चीज़ बताई गई है। पोखरन करके मूवी है, ठीक है। तो in general a satellite, satellite is anything that orbits something else, as for example the moon orbits the earth and is a satellite. देखो मून अर्थ के चारों तरफ घूमता है ऑर्बिट में, इसके लिए उसको सैटेलाइट कहते हैं। Like the planets the satellite have no light. जिस तरीके से प्लैनेट की खुद की रोशनी नहीं होती ना, उसी तरीके से सैटेलाइट्स की भी खुद की रोशनी नहीं होती है। Have no light of their own and they too reflect the light they receive from the sun. और वो खुद भी वही लाइट रिफ्लेक्ट करते हैं जो उनको सन से मिलता है। टुडे मैन मेड सैटेलाइट, यानी मैन मेड सैटेलाइट मतलब आर्टिफिशियल और मैन मेड एक ही होता है, are being launched into space to study weather conditions, develop telecommunications, take photographs and map large areas of the earth and conduct experiments in space. देखिए अभी आपको एक चीज़ बताऊं, आप जब कभी भी गाड़ी में बैठकर जाते हो तो आपने गूगल मैप खोला होगा, तो ये गूगल मैप कहाँ से आता है? ये सैटेलाइट की देन है। हम यहाँ पर बैठे-बैठे गांव में बात कर लेते हैं तो ये भी एक सैटेलाइट की देन है, ठीक है। और आप कुछ भी करो आपको पहले से ही पता चल जाता है कि ये तूफान आने वाला है, तो हमको पूरा बता दिया जाता है कि भाई घर से मत निकलना, ठीक है, बारिश होने वाली है। ये सारी चीज़ें जो हमको पहले से ही पता चल जाती है ना, ये सारा then जो है ना वो सैटेलाइट का ही है। और ये सैटेलाइट वही है जिनको इंसानों ने बनाकर स्पेस में भेजा है, ठीक है बच्चों। हाँ, the moon is a natural satellite. जो मून है ना वो नेचुरल सैटेलाइट। अब नेचुरल मतलब जिसमें इंसानों को कोई भी लेखा जोखा ना हो, मतलब इंसान उसको बनाया ही नहीं है, ये प्राकृतिक आया हुआ है, ठीक है। Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Mars have many moons, while Mercury and Venus has no moons at all. The Earth has only one moon. एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, यहाँ पर ना थोड़ा और नॉलेज देना चाहिए था बट पूरा नॉलेज नहीं दिया गया है। आप गूगल पर जाना, ये देखना कि जुपिटर के कितने मून्स हैं, सैटर्न के कितने मून्स हैं, यूरेनस के कितने मून्स हैं, नेपट्यून के कितने मून्स हैं और मार्स के कितने मून्स हैं। आपको बहुत मजा आएगा। आप सोचोगे ना कि यार कितना इंटरेस्टिंग है कि एक प्लैनेट जिसका सिर्फ और सिर्फ एक मून, यानी अर्थ का सिर्फ एक ही मून है ना, तो सोचो इनके मालूम है कितने कितने होंगे, किसी के बीस होंगे, किसी के कुछ होंगे, तो आपको सोचोगे कि अरे यार ये कितना इंटरेस्टिंग होगा वहाँ पर अगर हम लोग रहेंगे तो। आई बस समझ में। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारे अर्थ के मून के बारे में, ठीक है। देखिए, the earth moon is the brightest object in the night sky, मतलब एक चमकता हुआ, सबसे ज़्यादा चमकता हुआ ऑब्जेक्ट है हमारे नाइट के स्काई में, ठीक है। But has no light of its own, लेकिन उसकी खुद की वो रोशनी नहीं होती है। अब देखिए, अब आप सोचोगे सर उसकी रोशनी खुद की नहीं होती तो कहाँ से आती है? तो वो सूरज की रोशनी उसके ऊपर गिरती है, वहाँ से टकरा कर वो हमारी आँखों में आती है, इसके लिए वो हमको मून चमकता हुआ दिखाई देता है। देखिए, the diameter of the moon is about one fourth of the earth diameter, यानी अगर अर्थ है ना इतना चौड़ा है ना तो इसका वन फोर्थ करो तो आधा इतना हो गया, आधा तो मतलब मून है ना इतने में आता है। ये साइज है मून और अर्थ की। समझ लो अर्थ अगर इतना बड़ा है ना तो मून मात्र इतना बड़ा है, क्योंकि बोला ना वन फोर्थ, तो अगर समझ लो ये पूरा डायमीटर है, ठीक है, तो ये बीच का हुआ यानी आधा हो गया, फिर उसका आधा और करो तो इतना मतलब बड़ा मून पाया जाता है। But then why does it appear as big as the sun? अब सवाल अच्छा आया कि सर अगर अर्थ से मून इतना ही छोटा है तो वो सन के जितना बड़ा क्यों दिखाई देता है? तो ये तो दिमाग वाली बात है कि अगर कोई भी छोटी चीज़ भी यदि बड़ी, यदि नज़दीक होती है ना तो वो हमको बड़ी दिखाई देती है। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी एरोप्लेन जब टेक ऑफ करता है या एरोप्लेन में आप बैठे हो या एरोप्लेन को टेक ऑफ होते हुए आप देख रहे हो तो कितना बड़ा एरोप्लेन होता है, लेकिन जब ये आसमान में जाता है तो क्या होता है, छोटा हो जाता है ना। यानी जब चीज़ें दूर चली जाती है ना तो वो चीज़ें छोटी दिखनी शुरू हो जाती हैं, और जब चीज़ें भले छोटी हो वो हमसे नज़दीक हो ना तो वो हमको बड़ी दिखाई देती है। तो यही कंसेप्ट यहाँ पर भी है। This is because it is closer to us than the sun, मतलब ये इसीलिए क्योंकि वो सूरज से काफ़ी नज़दीक है। क्योंकि देखिए पीछे तो हम लोग ने देखा ना कि सन हमारे अर्थ से 150 मिलियन किलोमीटर दूर है, लेकिन ये तो सिर्फ three lakh eighty four thousand four hundred kilometre ही दूर है। ये याद रखना आप लोग, थोड़ा मजेदार चीज़ है। The moon surface is rocky, जो मून का सरफेस है ना वो रॉकी यानी पत्थरों से बना हुआ है, अनकवर्ड विद डस्ट, डस्ट मतलब धूल मिट्टी से भरा हुआ है। It has large holes on its surface called craters, उसके अंदर ना बहुत बड़े बड़े खड्डे हैं, बड़े बड़े खड्डे, उन खड्डों को क्या बोलते हैं, क्रेटर्स बोलते हैं। There is no air on the moon, moon पर है ना कोई भी प्रकार का एयर नहीं है। It is no life of any kind, और उसके पास किसी भी प्रकार की लाइफ नहीं है, ठीक है। देखो ये अलग अलग शेप है मून के, इसका मतलब मालूम क्या है कि इसके ऊपर पूरी रोशनी गिर रही है सूरज की, इसके ऊपर थोड़ी सी गिर रही है, और ये जो नहीं गिर रही है ना यहाँ पर सूर, अ, सन भी, अ, सन की रोशनी के बीच में कौन आ गया मालूम है, अर्थ आ गया है, तो अर्थ का शेडो यहाँ गिर रहा है। फिर से देखो और थोड़ा हो गया, अब ये, ये थोड़ा भी नहीं दिख रहा है ना रोशनी अगर यहाँ पर, इसका मतलब पूरी रोशनी कौन लेके जा रहा है, तो अर्थ के ऊपर पूरी रोशनी गिर रही है, तो इसके ऊपर बिल्कुल भी रोशनी नहीं गिर रही है, ठीक है।
Asteroids between the orbits of Mars and Jupiter, मतलब मैंने आपको सीक्वेंस बताया ना, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter. तो मार्स और जुपिटर के बीच में ना thousands of planet like small bodies revolve around the sun, मतलब हजारों की संख्या में ना बड़े-बड़े प्लैनेट्स के जितने पत्थर होते हैं ना वो क्या करते हैं, सन के आजू-बाजू रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, प्लैनेट्स के साथ साथ। This are called asteroids और प्लैने-, प्लैनेटोइड्स। कभी आपने देखा होगा, जैसे पहले हम लोग जब छोटे थे ना तो कृष्ण भगवान का सीरियल देखते थे, रामायण का सीरियल देखते थे, ऐसे दो तीन शंकर भगवान वाला भी सीरियल देखते थे। तो जहाँ पर कृष्ण भगवान मालूम है बैठते थे ना स्वर्ग लोक में, तो उनके पीछे देखना बहुत अच्छा कंसेप्ट देते थे, बड़े बड़े पत्थर घूम रहे होते थे, बड़े बड़े पत्थर, ठीक है। तो वो सारे एक तरीके से ये दिखाना चाह रहे थे कि भगवान है ना स्पेस में कहीं पर हैं और, अ, उनके आजू बाजू में बड़े बड़े पत्थर घूम रहे हैं, चंद्रमा मामा घूम रहा है और ये सारी चीजें घूम रहे हैं। तो वो यही एस्ट्रॉइड्स के बारे में ही वो समझाना चाह रहे थे। Many believe that these are pieces of some planets which exploded a long time back and the largest asteroid is the Ceres. मतलब लोगों का मान्यता ऐसी है ना कि ये जो बड़े-बड़े, अ, एस्ट्रॉइड्स है ना, ये एक्चुअली बड़े-बड़े, अ, प्लैनेट्स के पीसेस हैं। मतलब जब बिग बैंग थ्योरी आया थी ना, बिग बैंग यानी बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था, तो उस समय ना, अ, ये वो चीज़ है, पत्थर है बड़े-बड़े जो प्लैनेट्स का रूप नहीं धारण कर पाए, लेकिन वो लोग एक पत्थर का फॉर्म में ही रह पाए, उनके ऊपर किसी भी तरीके का कुछ नहीं हो पाया। तो और सबसे बड़ा जो एस्ट्रॉइड है ना उसका नाम क्या है, सीरस है। अब नेक्स्ट टॉपिक है meteors. Meteors are the small pieces of rocky material, यानी पत्थरों के छोटे-छोटे पीसेस होते हैं that burn when they enter earth atmosphere from the space. अब समझो क्या है ये, <clears throat> ये क्या होता है, ये छोटे-छोटे पत्थर होते हैं और ये ना स्पेस में घूम रहे होते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, जब ये अर्थ के नजदीक होते हैं ना तो ये क्या करते हैं, अर्थ के एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं, यानी हमारे अर्थ पर गिरने के लिए आ जाते हैं। और जब ये अर्थ के ऊपर गिरने वाले होते हैं तो बहुत ही तेजी से चलते हैं, बहुत ही तेजी से अर्थ की तरफ आते हैं। और क्या होता है मालूम है, जब ये चलते हैं ना तो उनको फ्रिक्शन मिलता है, घर्षण। अब उस घर्षण की वजह से क्या होता है ना, ये पत्थर जलते हैं। क्या करते हैं, ये जलते हैं, जिसकी वजह से ना ये हमारे धरती पर जब आकर गिरते हैं तो वो जलते हुए तरीके से गिरते हैं। They can be seen as a bright streaks of light flashing across the sky, hence are known as the shooting star. और आपने देखा होगा शूटिंग स्टार इन्हीं को बोलते हैं, मतलब टूटा हुआ तारा जो होता है ना, वो एक्चुअली टूटा हुआ तारा नहीं होता है, वो एक्चुअली एक पत्थर होता है। जो पत्थर है ना बहुत तेजी से जा रहा होता है कहीं पे और उसको फ्रिक्शन मिलने की वजह से ना वो पत्थर जलता है या रोशनी उसमें से निकलती है। अब मीटियोराइट्स क्या होता है, many large fragments of rock complete the journey of earth surface without being, uh, destroyed, this are known as meteorites. बहुत सारे पत्थर जो होते हैं ना वो क्या है, <clears throat> जमीन पर आकर गिरते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, मीटियोराइट्स। और ये बहुत सारी जगह, मतलब जैसे कि ये ज़्यादातर तो समुद्रों में गिर जाता है या रेगिस्तानों में गिरता है, क्योंकि अर्थ बहुत बड़ा है, ठीक है। Some recent major meteorites fall on the earth were in the Vladivostok Russia in 1947 और 1965 में ब्रिटेन में गिरा और नॉर्दर्न आयरलैंड में 1999 में गिरा और फ्रांस के अंदर 2011 में गिरा। तो ये सब बड़े बड़े पत्थर देखो यहाँ पर। <clears throat> ये सब पृथ्वी पर गिरे हुए हैं। अब लास्ट टॉपिक क्या है? Comets Comets are balls of dust and frozen gases held together by ice particles that revolve around the sun in an elongated orbits. Comets भी ना सन के आजू बाजू में घूम रहे होते हैं। ये बहुत बड़े बड़े आइस के पार्टिकल्स होते हैं। The ice changes to gas when it comes near to the sun और जब ये आइस सन के नज़दीक आ जाते हैं तो गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं। This vaporised part forms a long tail of gas and fine dust and the most famous comet in the Halley's comet ये हेलिस कॉमेट है ना, सबसे फ़ेमस कॉमेट है which appears in the sky after every 75 to 76 years ठीक है, और ये शायद है ना नाइनटीन हंड्रेड एंड एटी फाइव या 86 में सबसे पहली बार दिखा था। ठीक है, जितना मुझे याद है। तो यहाँ पर अपना चैप्टर बच्चों समाप्त होता है। बहुत ही नॉलेजेबल चैप्टर था, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर था। इसमें हमको बहुत कुछ सीखने को मिला कि सोलर सिस्टम में कितने प्लैनेट्स होते हैं, सोलर सिस्टम की फैमिली में कौन कौन आता है, कॉन्स्टलेशंस कितने होते हैं, अर्थ की हमारे सन से दूरी कितनी है, अर्थ की ऊपर जो रोशनी होती है कितनी देर में आ जाती है, किस रफ्तार से आती है, मून की लाइट खुद की होती है कि नहीं होती है, आर्टिफिशियल यानी मैन मेड सैटेलाइट्स क्या होते हैं, फिर आ, क्या बोलते हैं उसको, नेचुरल सैटेलाइट्स किसको बोलते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं चाहूँगा कि इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ें, ठीक है, और इसको एक इंटरेस्टिंग चैप्टर तरीके से आप सीखें और अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए कल इसके चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स का एक्सप्लेनेशन आएगा और उसके बाद इसके चैप्टर्स का पीडीएफ आएगा, तो आपको क्वेश्चन आंसर्स का एक्सप्लेनेशन कल सीखने को मिलेगा और साथ में फिर उसके अगले दिन पीडीएफ आएगा, तो आपको नोटबुक में लिखना होगा, ठीक है। चलिए थैंक यू.